नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Khabar HP और आइए वक्त हो गया हिमाचल प्रदेश के ताजा और बड़ी खबरों को जानने का। बताएंगे सभी खबरें एक एक करके एवं विस्तार से। उससे पहले आप हिमाचल प्रदेश के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। साथ ही सभी खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की पहली बड़ी खबरें।
एचआरटीसी बसों में अब कैशलेस सफर की तैयारी, यात्रियों को नवंबर से मिलेगी सुविधा। जय हिमाचल प्रदेश में पहली बार यात्री एचआरटीसी की बसों में कैशलेस सफर कर सकेंगे। निगम प्रबंधन ने यात्रियों को सुविधा के लिए पैंतालीस सौ ई टिकटिंग मशीनें खरीदने को टेंडर कर दिया है। आपको बता दें कि नवंबर तक निगम की सभी बसों में कंडक्टरों को यह मशीनें उपलब्ध करवा दी जाएगी। टच स्क्रीन ई टिकटिंग मशीनें के जरिए यात्री सभी तरह के कार्ड और मोबाइल वैलेट से किराया चुका सकेंगे। इसके साथ ही एचआरटीसी बसों में सफर के दौरान यात्रियों को जल्द ही कैश के झंझट से छुटकारा मिल जाएगा। हिमाचल वन विभाग में 50 डिप्टी रेंजर बने रेंज अधिकारी, पदोन्नति आदेश जारी। जब प्रदेश सरकार ने 50 डिप्टी रेंजर को पदोन्नति कर रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर बनाया है। इसके साथ ही सरकार पदोन्नति अधिकारियों को नए स्टेशन पर तैनात के आदेश भी जारी किए गए हैं। सोलन में निजी स्कूल के दो छात्रों में सामने आए टोमेटो फ्लू जैसे लक्षण, एक सप्ताह तक आइसोलेट। जय हिमाचल प्रदेश के सोलन शहर में टोमेटो फ्लू के दो संदिग्ध मरीज सामने आए हैं। ये दोनों एक निजी स्कूल के छात्र बताए जा रहे हैं। आपको बता दें कि संबंधित स्कूल से डॉक्टर को फोन पर सूचित किया गया था। इसके बाद डॉक्टरों की टीम स्कूल पहुंची, जहां दो बच्चे में टोमेटो फ्लू जैसे लक्षण दिखे। हालांकि इन बच्चों के शरीर पर जो लाल धब्बे पड़े हैं वे काफ़ी छोटे हैं। ऐसे में डॉक्टरों का मानना है कि यह हैंड टू माउथ रोग हो सकता है, जो टोमेटो फ्लू जैसे हैं। फिलहाल दोनों बच्चों को एक सप्ताह के लिए आइसोलेट कर दिया गया है। डॉक्टर की टीम इन पर नज़र बनाए हुए हैं। हिमाचल में सस्ता हुआ व्यावसायिक एलपीजी सिलेंडर, जाने नए दाम। जय हिमाचल प्रदेश में व्यावसायिक एलपीजी सिलेंडर इक्यानवे रुपये सस्ता हुआ है। सितंबर में कारोबारियों को सिलेंडर खरीदने के लिए दो हज़ार सैंतालीस रुपये चुकाने होंगे। घरेलू एलपीजी सिलेंडरों के दामों में इस माह कोई बदलाव नहीं हुआ है। होम डिलीवरी सहित उपभोक्ताओं को ग्यारह सौ पचपन रुपये में घरेलू एलपीजी सिलेंडर मिलेगा। हिमाचल में कामधेनु दूध आज से महंगा, दो रुपये प्रति लीटर बढ़ाइए दाम। जय कामधेनु हितकारी मंच ने इससे पहले तीन मार्च को दो रुपये प्रति लीटर दूध के दाम बढ़ाए थे। प्रदेश में उन्नीस अगस्त को वेरका कंपनी ने प्रति लीटर दूध के दाम दो रुपये बढ़ाए थे। अब कामधेनु संस्था ने भी दाम में बढ़ोतरी करने की घोषणा कर दी है। तिरंगे में लिपटी पहुंची देवराज की पार्थिव देह, सैन्य सम्मान के साथ दी अंतिम विदाई। जी हाँ, बिहार में सड़क हादसे में जान गंवाने वाले हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले के सलोनी क्षेत्र के एसएसबी मुख्य आरक्षी देवराज सिंह की पार्थिव देह गुरुवार सुबह उनके पैतृक गांव पहुंची। आपको बता दें कि तिरंगे में लिपटी पार्थिव देह गांव पहुंचने पर भारत माता की जय, देवराज अमर रहे के नारे से गुंजमान हो गया। पार्थिव देह घर पहुंचते ही चीख पुकार मच गई। एसएसबी की अठारहवीं वाहिनी के अंतर्गत अरहरा बीओपी एसएसबी की एक टुकड़ी मौके पर पहुंची। इसके साथ ही सुबह ग्यारह बजे राजकीय सम्मान के साथ पैतृक शमशान घाट पर उनका अंतिम संस्कार किया गया। वहीं आठ वर्षीय बेटे ने शहीद पिता को मुख अग्नि दी।
शिमला के सोगी से अमर उजाला का बाईसवां संस्करण शुरू। जी हिमाचल प्रदेश में शिमला के सोगी से अमर उजाला के बाईसवें संस्करण का वीरवार को हवन यज्ञ और कन्या पूजन के साथ विधिवत मुद्रण और प्रकाशन शुरू हो गया है। इस मौके पर अमर उजाला समूह के प्रबंध निदेशक तन्मय माहेश्वरी और समूह के प्रेसिडेंट वरुण माहेश्वरी विशेष रूप से मौजूद रहे। इस अवसर पर अमर उजाला परिवार ने हवन यज्ञ में आहुतियां देते हुए विधि विधान के साथ पूजा संपन्न की। इसके साथ ही आपको बता दें कि अमर उजाला का यह संस्करण समुद्र तल से सर्वाधिक करीब सत्तावन सौ फीट की ऊंचाई पर स्थित है, जो कि प्रकाशन केंद्र में से सर्वाधिक ऊंचाई है। 26 सितंबर को हिमाचल आएंगे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह। जब देश की आज़ादी के अमृत महोत्सव श्रृंखला के तहत संपूर्ण देश में जनमानस की भागीदारी सुनिश्चित हो, इसके लिए हिमाचल प्रदेश की हर पंचायत में अमृत महोत्सव मनाने का निर्णय लिया गया है। इस कड़ी में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह 26 सितंबर को कांगड़ा जिले की ज्वालामुखी तहसील के तहत ग्राम पंचायत भड़ोली में आयोजित होने वाले राज्य स्तरीय कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि शिरकत करेंगे। इसके साथ ही साल उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर 2022 तक देश की सीमाओं और देश की सुरक्षा में बलिदान देने वाले सैन्य बलों के लगभग 2000 परिवारों को सम्मानित किया जाएगा। चीन सीमा से सटे पंद्रह गांवों की सड़कें होगी पक्की और चौड़ी। जे हिमाचल प्रदेश में चीन सीमा से सटे पंद्रह गांवों के लिए लोक निर्माण विभाग तीन सड़कों को पक्का और चौड़ा करेगा। प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के तहत बनी ये सड़कें स्पीत ब्लॉक की है। इन सड़कों की दुरुस्त करने के लिए केंद्र सरकार ने अड़तालीस सौ करोड़ रुपये से ज़्यादा की राशि स्वीकृत की है। ये सड़कें पाँच मीटर चौड़ी होगी। तीखे मोड़ पर इनकी चौड़ाई सात मीटर तक की जाएगी। इन सड़कों की मरम्मत के लिए सितंबर में टेंडर आमंत्रित किए जाएंगे। लेकिन आपको बता दें कि चीन सीमा से पंद्रह से बीस किलोमीटर पीछे इन गांवों की सड़कों की मरम्मत करीब बारह साल बाद हो रही है। कौड़ियों के भाव बिक रहा टमाटर, मंडियों में चार रुपये किलो कीमत, किसान हताश। जैसे सेब के बाद टमाटर के बाद गिरने से किसान निराश हो गए हैं। सब्जी मंडियों में टमाटर कौड़ियों के भाव बिक रहा है। आपको बता दें कि किसानों का खेती पर किया गया खर्च भी पूरा नहीं हो रहा है। टमाटर को उगने में खासी मेहनत और खर्च करना पड़ता है। कम दाम मिलने से टमाटर की खेती करना घाटे का सौदा साबित हो रही है। सीएम जयराम के खिलाफ चुनाव लड़ने के लिए कांग्रेस के सोलह नेताओं ने किए आवेदन। जय हिमाचल प्रदेश के विधानसभा क्षेत्र सराज में मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के खिलाफ चुनाव लड़ने के लिए सराज कांग्रेस के सोलह नेताओं ने पार्टी आलाकमान के समक्ष आवेदन कर टिकट मांगा है। दोस्तों, आपको बता दें कि आवेदन करने वालों में पूर्व प्रत्याशी चेतराम ठाकुर, जगदीश रेड्डी और विजयपाल सिंह चौहान, महेंद्र सिंह, गणेश लाल, टेक सिंह चौहान, गोपाल सहगल, तरुण नरेंद्र, धर्मेंद्र, लीला देवी, दावेराम, सतीश शर्मा, ओम प्रकाश, गोरजा शर्मा और राजू शामिल है। दिसंबर तक पंडोह से कुल्लू फोरलेन होगा शुरू, टकोली में लगेगा टोल। जिस सामरिक लिहाज से महत्वपूर्ण चंडीगढ़ मनाली मार्ग पर दिसंबर से पंडोह से कुल्लू तक फोरलेन पर सफर शुरू हो जाएगा। इससे जहां वाहन चालकों के लिए आना जाना सुगम होगा, वहीं टकोली में बने नए टोल प्लाजा पर टोल भी देना पड़ेगा। आपको बता दें कि पचहत्तर से एक सौ पचास रुपये तक टोल लगने से इस रूट पर सफर महंगा होगा। हालांकि स्थानीय लोगों ने अभी से टोल का विरोध करना शुरू कर दिया है। लोग चाहते हैं कि उनसे टोल न वसूला जाए। अभी मनाली के टोटू नाला में टोल देना पड़ता है। इसके बाद फोरलेन शुरू होने के बाद दो जगह टोल देना पड़ेगा।
अवैध डंपिंग से हिमाचल की गोविंद सागर झील में घट गया मछली उत्पादन। जय हिमाचल प्रदेश की गोविंद सागर झील में मत्स्य उत्पादन में कमी आने का सबसे बड़ा कारण अवैध डंपिंग है। अवैध डंपिंग होने के कारण मछलियों को प्रजनन के लिए उपयुक्त जगह नहीं मिल पा रही है। मछलियां फेफड़े से सांस लेती है और अवैध डंपिंग की सिल्ट सांस से उसके अंदर जाती है। इससे यहाँ उनको सांस लेने में परेशानी तो होती है, कई मछलियां की मौत भी हो जाती है। आपको बता दें कि साल 2016-17 से लेकर 2022 तक झील में होने वाले मछली मछली उत्पादन में करीब 400 मीट्रिक टन की गिरावट दर्ज की गई है। वहीं पाँच से छः साल पहले झील में 700 से 800 मीट्रिक टन मछली उत्पादन हर साल होता था, लेकिन अब इसकी दर करीब 350 मीट्रिक टन ही रह गई है। स्कॉटलैंड में धूम मचाएगा अब हिमाचल का सेब जूस। जी अब स्कॉटलैंड में धूम मचाएगा हिमाचल का सेब जूस। स्विट्जरलैंड के बाद अब सरकार स्कॉटलैंड को 225 मीट्रिक टन जूस का निर्यात करेगी। राज्य सरकार के उपक्रम horticulture produce marketing and processing corporation अभी तक सेब का जूस कंस्ट्रक्ट देश की कंपनियों को बेचता रहा है। एचपीएमसी के पास अभी तक कुल 325 मीट्रिक टन सेब कंस्ट्रक्ट मौजूद है। इसका उत्पादन पिछले साल सीजन में किया गया था। आपको बता दें कि स्कॉटलैंड की कंपनी हिमाचली सेब का जूस खरीदने को राजी हो गई है। ट्रायल के रूप में 20 मीट्रिक टन जूस की पहली खेप भेजी जानी है। इसके बाद से 205 मीट्रिक टन सेब के जूस का निर्यात किया जाना है। आपको बता दें कि स्कॉटलैंड पहली बार हिमाचली सेब का जूस खरीद रहा है। चलिए वहीं चलते हैं आज की आखिरी खबर। हिमाचल में दर्दनाक हादसा, खाई में गिरी कार, तीन युवकों की मौके पर ही मौत। जय हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड राज्य के सीमांत इलाके में मीनस विकास नगर सड़क मार्ग पर इछाड़ी के पास दर्दनाक हादसा हो गया। यहां पर एक कार अनियंत्रित होकर खाई में जा गिरी। इसी दौरान कार सवार तीन युवकों की मौके पर ही मौत हो गई। हादसे की सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची और शवों को कब्जे में लेकर जरूरी कार्रवाई कर परिजनों को सौंप दिया है। वहीं मामले की जांच भी की जा रही है। दोस्तों, वीडियो थोड़ा भी पसंद हुआ तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आप न्यूज़ को किस जिले और पंचायत से देख रहे हैं।